मेरी सोच जो मैं बता हूँ मैं हमारा धर्म क्या है उस पे जादा विश्वास करता हूँ कि हमारे धर्म में सबी लोगों का मान समान करो और सबी को रेक्स्पेट दो ऐसा हमारे धर्मों में लिखा हूँ हिंदुों का कतल करो काफिर हिंदू और हिंदू को नहीं बखषना है तो मैं उस किताब पर जाना नहीं चाओंगा ठीक है आने वाले समय में यह किताब बैंड हो मैं इसके लड़े लड़ने वाला हूं कफिर मतलब जो इस नाम को नहीं मानता इंग्लिश प्वे बोलेगे नान मूस्लिम उसमें बुरा रगली की बात क्या है आप समझें dip और मैं ये भी जाना चाहूंगा जब मैंने इसलाम के बारे में जाना चाहा तो मैंने इसलाम के बारे में कुछ कुछ जो भी जाना तो उसमें मुझे कहीं ऐसा लगा कि ये सच नहीं हो सकता इसलिए मेरा misconception है यह सही है मैं यह आप से जाना चाहूँँगा कि ऐसा माना जाता है कि इसलाम में कि जो इसलाम को ना माने या काफिर हैblindजाए उससे मार दिया जाए काड़ दिया जाए उसके फैमली को लूट लिया जाए किया ये किस हद तक सच है और क्या उसको इस दुनिया में जीने का हथ नहीं? माशाला बाई साब ने पूर अच्छा सवार किया वो कहता है कि मुझे ये गलत फहिमी है और लगता है कि गलत है कि इस्लाम में काफिर को मार देना चाहे कार देना चाहे आपको कोई भी मुसल्मा ने मारा या काथा? है ना? आप माशाला से दलामत है आपको किसने मारा काथा? मैं जानना चाहरा हूँ कि ऐसा कहीं है लिखा हुआ है ये क्या होता है कि जो लोग इस्लाम के खिलाफ किताबे लिखते मिसाल के तोर पे अरुन शुरी अरुन शुरी का नाम सुने अरुन शुरी अरुशुन जो मिनिस्टर था चानल साल पहले बहुत किताब लिखते है इसलाम के खिलाफ इसलाम के खिलाफ लोग क्या करते है खुरान मजीत की आयट उठाते और दो Фंटेक्स पस्मानजर के खिलाफ कुछते और एक आयद जो बहुत इसलाम की किट्रिक उचालते वो इस सुरे तोबा की आयद सुरा नमबर नौ आयद नमबर पांच और लिखते है कि कुरान में लिखा है जहां भी आप काफिर को पाएंगे हिंटू बैकेट्स हिंदू आप उनके गतल करो आप अगर कुरान मजीद खोलेंगे तर्जुमा पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है जहां भी आप काफिर को पाएंगे कतल करो लिखा है लिकिन यह आउट आफ पंटेक्स है पसमंदर के खिलाफ है पसमंदर जानने के लिए आपको आयत नंबर पहली से पढ़ना पढ़ेंगा सुरे तोबा सुरा नंबर नौ आयत नंबर एक से पढ़ेंगे वहां लिखा हुआ है कि मुस्लिम और मुश्रिक मक्का के उनके बीच में एक पीश ठीटी थी एक सुला थी ये पीश ठीटी ये सुला एक तरफा मुश्रिकों ने तोड़ दिया मक्का के जब अल्ला ताला आयत नंबर पांच पे आते तो कहते हैं कि हम तुम्हें चार महिने का वक देते हैं चार महिने की महलत आप सुदर जाओ बन्ना एलाने जंग आपने सुला की थी आपने सुला को तोड़ी चार मेने का वक्फा सुदर जाओ वन्ना हिलाने जंग और फिर अल्ला केते सुरे तोबा सुरा नम्बर नौ आयत नम्र पाँच में जंग के मैदान में जब भी आप काफिर को पाएंगे मतलब दुश्मन जब आएंगे जंग के मैदान में तो आप लड़ो दरो मत अभी कोई के मैदान में जब काफिर तुम्हे हमला करने आ रहे मालो और अरू शूरी आयत नमबर पांच से उड़ी मान थे आयत नमबर सत्में उसने किताब लिगी वर्ल्ड फटौवास इस्ञाम के खिला आयत नमबर पाँच से जंग मान था आयत नमबर साथ पे पांच के बात क्या के जगा पर महफूस पोचाओ क्या कहता है अगर कोई काफिर सुला चाहता है अमन चाहता है उसे छोड़ो मत दो उससे समाल के हिफादत के साथ महफूस जगा पर जाके छोड़ो एसकॉर्टिम क्यों प्लेसर सेक्यूरिटी आज का सिपासला सबसे द्यालू क्या बोलेगा किलाफ कोड़ करते और जहां भी जिहाद के आयदे जंग के मेदान में जब मिलते है गेर मुस्लिम से वह आपको कतल का नहरे कतल करो उसके बास फारण आप पढ़ेंगे सुरह अनफार सुरह नमबर आट आयत नमबर साट के बाद 61 में लिका है अमन बेतर है माबारत में कतल करने के कितने श्रोका दे कितने हजारो कुरान से कई जादा तो माबारत जानते है अब ना जब में हिंदू से पूछता हूं माबारत में जगड़ने के कितने लड़ने के कितने श्रोक है तो हिंदू मुझ से कहता है मैं कुछ नहीं कह रहा क्योंकि हमारे धर्म में भी धर् मुझें कि त तो थर्म में की आप किनला नियुक्त झाल दो घुत करहएं कि नोगर ज़क्ति कि निया मावारत में वहंक्ति के धुड़र पिरल फॉय कि इसके किस्कृ कर करो जो धर्म के था फेम्च कि आहutetर खड़ा तो बातिल को कतर करने का दिखा गया महाँ बारत में वह लिखाए और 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 भगवत गीता बड़ी जाने वाली किताब भगवत गीता श्री कृष्ण अर्जुन को सला देते हैं अब भगवत गीता पढ़ते हैं चैप्टर नमबर वन भाग नमर एक श्रोका नमबर 42, 43, 44, 45 उसके अंदर अर्जुन कहता है जड़ा होता है अर्जुन पांडवास और कौरवास पांडवास पांच भाए कौरवास हो भाए अर्जुन जंग के मैदान में हत्यार को जमीन पे रखता है और कहता है मैं जंग के मैदान में निहत्ता मनना पसंद उसके फारण बाद चंद श्लोक बाद भगवत गीता भाग नंबर दो श्लोका नंबर दो और तीन में श्री कृष्ण कहते हैं क्या कहते हैं ए अर्जुन तू बुस्दिल कब से हो गया यह गलत ख्याला तेरे दिल में आई कैसे तू नपुनसक कैसा हो गया इंपोर्टेंट श्री कृष्ण अर्जुन को क्या मोलते हैं एंपोर्टेंट नपुन सकत है क्वह के रहा है श्री कृष्ण यह अर्जुन से जुथ दिल कब से हो गए शत्रिया का धर में घरना फिर भगवत गीता बाग नंबर दो श्लोका नंबर 31, 32, 33 में कहते शत्रिया का धर्में घरना अगर आप नहीं लड़ेंगे तो आप सफलता पाएंगे नहीं शत्रिया वो खुश नतीबे जिसे लड़ने का मौका मिलता है और अक्सर लोग कहते हैं इतरास करते हैं इस्लाम के दुश्मन क्रिटिक्स हमारे अल्ला के रसूल ने एक हदीस में कहा था कि जिहाद के मौके पे जब मुझाहिद जंग के मैदान में जाता है उसका कतल होता है तो वो जाता है जन्नत में लिकाए सभी बुखारी में किताब जिहाद जिल्द नमबर 4 हदीस नमबर 46 कि जंग के मैदान में जब मुझाहिद जाता है उसका कतल होता है तो वो जाता है जन्नत में अगर वो जिन्दा वापिस लोटता है तो उससे दुनिया की दवलत मिलती है अक्सर लोग बोलते हैं कैसा मज़ब है लड़ने पे कतल करने पे जन्नत जाएंगा गलत मज़ब है लेकिन भगवत गिता पढ़ेंगे भाग नमबर दो मंत्रा नमबर 37 37 श्री किषिन कहते है अर्जुन से ए अर्जुन उटके लड़ अगर तेरा खतल हो जाएंगा तू सर्ग में जाएंगा अगर जिन्दा वापिस लोटेंगा तो उससे दुनिया की दूलत में फू बहू जो अल्ला के रसूल मुहम्मद स्लल्ला सलम कहते हैं सही बुखारी मे और भगवद किता में लिखा है तो अरून शुरी जब तंकीत करता है खुरान के बारे में इसमें खुद अपनी बहुत गिता पढ़ा ही ने अरून शुरी ने महामबारत पी शायद नहीं पढ़ा होता है तो खुरान में विस्टेक निकालता ही नहीं अब समझे रहें जो मैं आपको जवाब दे रहा हूं मैंने झाल को पासदी को घाल को जो फाल को जा हुएो यदार को जो फिस टूल था हुआ है